आज के ई व्याख्यान में आप सभी का हार्दिक स्वागत व अभिनंदन है। मैं डॉक्टर रमेश चंद मीणा, सहायक आचार्य, राजकीय कला महाविद्यालय, आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज के हमारे ई व्याख्यान का जो अध्ययन विषय है वह है भारतीय चित्रकला के षडंग। भारतीय चित्रकला के षडंगों के बारे में जैसा कि हमने पूर्व व्याख्यान में जाना कि भारतीय चित्रकला के छह अंग हैं, रूप भेद, प्रमाण, भाव, लावण्य, वर्णिका भंग और सादृश्य इत्यादि। इन सभी अंगों का परिचय हमें वात्स्यायन मुनि द्वारा रचित कामसूत्र नामक पुस्तक में प्राप्त होता है और वहाँ एक श्लोक है, रूप भेदा प्रमाणानि भाव लावण्य योजनम सादृश्यम वर्णिका भंगम इति चित्र षडंगम। इस तरह से जो चित्रकला के छह अंग होते हैं, प्रथम रूप भेद, द्वितीय प्रमाण, तृतीय भाव, चतुर्थ लावण्य, पंचम वर्णिका भंग और षष्ठम सादृश्य। इन छह जो चित्रकला के अंग हैं उनका अध्ययन और अनुशीलन हम कर रहे हैं और आज उसी कड़ी के अंतर्गत हम सर्वप्रथम रूप भेद नामक अंग का अध्ययन और अनुशीलन विस्तृत चर्चा के रूप में करेंगे। देखो, रूप शब्द का अर्थ है दृष्टि और मस्तिष्क संबंधी आकृति और भेद का मतलब है अंतर। रूप साधारणतः वह क्षेत्र या स्थान होता है जिसका अपना निश्चित आकार या वर्ण होता है। सामान्यतः किसी भी वस्तु के आकार को हम रूप कहते हैं। यह रेखाओं से आबद्ध होता है, सीमाओं से घिरा हुआ होता है और सीमाबद्ध एक आकार होता है जिसे रूप कहते हैं साधारणतया। और भेद का तात्पर्य एक आकार से दूसरे आकार में अंतर को हम भेद के रूप में जान सकते हैं। यहाँ भेद सामान्यतः अंतर को कहते हैं। यह अंतर रूप भेद के संदर्भ में इस तरह से स्पष्ट होता है कि जब हम एक आकार का दूसरे आकार के बीच में समानता और असमानताओं को स्पष्टतः परिभाषित कर सकते हैं, चित्रित कर सकते हैं और अपने जो कलाकृति है उसमें दर्शा सकते हैं, यही रूप भेद है। इस तरह से रूप शब्द का अर्थ है दृष्टि और मस्तिष्क संबंधी आकृति और भेद का अर्थ है अंतर, असमानता।
ऐसा अंतर कि जिसका आकृतियों का सहज ज्ञान, सौंदर्य तथा जीवन व आकृतियों में एक दूसरे जो भिन्नता है वह है। जब से मानव जन्म लेता है और जन्म से लेकर के उसकी जो जीवन यात्रा है उसके अनेक पड़ावों से लेकर उसके जीवन के अंत तक जीव का आकृतियों से गहरा संबंध होता है। और जो यह रूप है, यह आकार है, उसका मानव को साधारणतः परिचय अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से होता है। और जैसे आँख, कान, नाक, जीभ और त्वचा, इन पांचों ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से साधारणतः आदमी या एक व्यक्ति रूप का परिचय प्राप्त करता है। नेत्रों के द्वारा देखने से और स्पर्श, त्वचा के द्वारा स्पर्श करने से और मस्तिष्क के द्वारा अनुभव करने से रूप साधारणतः हमारे लिए एक परिचय की वस्तु बनता है। हम रूप की वस्तु स्थिति से अवगत होते हैं, रूप के जानकार बनते हैं। जब हम रूप का अनुभव करते हैं हमारी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से, तब हम दृष्टि संबंधी वस्तुओं और वस्तु की बाहरी आकृति से रूप का परिचय प्राप्त करते हैं। रूप साधारणतः जो वस्तु है उसके आकार से परिचय की एक प्रक्रिया है और यह पूरा रूप भेद एक तरह से प्रारंभिक अंग के रूप में भारतीय चित्रकला के षडंगों को सुशोभित करता है। साधारणतः हम देखते हैं कि पहले पहल जो रूप से हमारा परिचय होता है वह हमारे नेत्रों के द्वारा होता है और धीरे धीरे नेत्र व अन्य ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो रूप का परिचय एक व्यक्ति प्राप्त करता है वह परिचय उसके अंदर समा जाता है, उसके आत्मा या हृदय के अंदर वह रूप अपना स्थान ले लेता है और यही रूप भेद की प्रारंभिक और अंतिम एक तरह से पड़ाव हैं। इस तरह से जो भारतीय चित्रकला के षडांग का जो प्रारंभिक अंग है रूप भेद, उसको हम देखते हैं कि किस तरह से आकारों का अस्तित्व पहले से ही इस चर और अचर जगत में विद्यमान होता है और इन आकारों का परिचय मानव अपने जन्म लेने से लेकर उसकी जो जीवन यात्रा होती है, उसके विभिन्न पड़ावों में अलग अलग अनुभव करता हुआ जीवनांत तक इन रूप और उनकी समानता और असमानता से परिचित होता रहता है। यह क्रमशः साधना का एक प्रकार है। साधारणतया जब हम रूप को देखते हैं, आकार को देखते हैं, तो साधारणतः हम उस आकार की संरचना से प्रभावित होते हैं, उसकी बाह्य आकार से प्रभावित होते हैं, उसकी सीमाओं से अवगत होते हैं, परिचित होते हैं, उसके धरातल के गुण से परिचित होते हैं, उसके वर्ण से परिचित होते हैं, उसके तान से परिचित होते हैं। इस तरह से हम उसको अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से अनुभव कर, अनुभवातीत होने के बाद हम हृदयंगम करते हैं। हृदय में उसका स्थान बन, बनता है। धीरे धीरे जब किसी आकार से हमारा परिचय या सानिध्य इतना हो जाता है कि वह आकार हमारे लिए अनभिज्ञ नहीं रहता या वह आकार हमारे लिए अपरिचित नहीं रहता, उसके गुण और दोषों से, उसकी विशेषताओं से, उसकी समानता और असमानताओं से जब हम इतना अधिक आत्मसात कर लेते हैं अपनी ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से कि वह रूप अब हमारे लिए चिर परिचित बन जाता है और उसके बाद उसको हम अपने आत्मा में जगह देते हैं, यही रूप भेद है। रूप आकारों अलग अलग तरह के आकारों की समानता और असमानता से अवगत होने की प्रक्रिया ही रूप भेद है। भारतीय चित्रकला या चित्रकला के विशिष्ट संदर्भ में हम रूप भेद को जान, जानने का प्रयास करते हैं। रूप भेद का चित्रकला में क्या महत्व है, यह समझने का एक प्रयास करते हैं। तो तब हम पाते हैं कि जब कलाकार अपने हृदय के अंदर किसी भी विषय को इतना अधिक महसूस करता है, एक अति की सीमा तक महसूस करता है, उसके बाद वह अपने विचारों को मूर्त रूप देने के लिए विवश होता है। जो विचार एक कलाकार के हृदय में, एक सहृदय के हृदय में अमूर्त रूप में जन्म लेते हैं, वह कलाकृति के माध्यम से मूर्त स्वरूप प्राप्त करता है और अभिव्यक्त होता है। यह भावों के जन्म से लेने, जन्म लेने से लेकर अभिव्यक्ति की प्रक्रिया है। उस प्रक्रिया को जब हम अमूर्त विचार को एक मूर्त स्वरूप प्रदान करते हैं तो वह मूर्त स्वरूप आकारों के बगैर, रूप के बगैर असंभव है। अतः कलाकार को दृश्य कला में किसी न किसी तरह से रूप की प्रक्रिया से अपने सृजन में गुजरना पड़ता है। यह रूप की प्रक्रिया कलाकार की अपनी प्रक्रिया है, उसके विषय से संबंधित है और उसका विषय क्या है, उसकी विषय वस्तु किस तरह की होगी, उसी तरह से उसके आकार सुनिश्चित होंगे। कलाकार को या एक सृजनकर्ता को रूप और रूप भेद का जितना भली भांति ज्ञान होगा, वह कलाकार अपनी कलाकृति में आकारों का स्पष्ट प्रयोग तब ही कर पाएगा। रूप भेद एक तरह से भारतीय षडंग की जो प्रक्रिया है उसका प्रथम सोपान है। यह आधार स्तंभ इसको कह सकते हैं सृजन प्रक्रिया का दृश्य कला में। यह एक तरह से मेरुदंड का कार्य करती है सृजन प्रक्रिया में। जब कलाकार अपने भाव को व्यक्त करने के लिए एक साधना से गुजरता है तो उस साधना में रूप भेद की साधना को साध कर ही वह इस सृजन रूपी तपस्या को पूरा कर पाता है। रूप भेद के यदि कलाकार को ज्ञान नहीं है तो वह किसी भी भाव को जो महसूस करता है उसको दृश्य रूप में उतारने में लगभग असमर्थ रहेगा। रूप भेद का ज्ञान एक सृजनकर्ता को, एक दृश्य कलाकार को होना अति महत्वपूर्ण है। बगैर रूप भेद के ज्ञान के वह कलाकार अपने भावों की अभिव्यक्ति मूर्त रूप में करने में असफल होगा। रूप भेद का ज्ञान कलाकार को जितना अधिक होगा, उसकी कलाकृति कलाकृति उतनी ही अधिक वास्तविक होगी और उतनी ही अधिक मूर्त होगी।
और उतनी ही अधिक उसका सृजन प्रभावी होगा। तभी कलाकार अपनी कलाकृति के माध्यम से अपने विचारों को एक मूर्त स्वरूप प्रदान कर पाएगा। इस कला साधना में रूप जो भेद है उसको साधना अति आवश्यक है, अन्यथा कलाकृति की एक तरह से निष्प्राण और निष्प्रभावी रहेगी। कलाकार की साधना का प्रतिफल एक तरह से जो चरम है वह रूप भेद के द्वारा एक तरह से परिलक्षित होता है और जो कलाकार जितना अधिक रूप भेद का साक्षी बनेगा, जितना अधिक रूप भेद का अनुप्रयोग अपनी कलाकृति में कर पाएगा, जितने अधिक सार्थक, सार्थकता से रूप भेद के गुण को अपना पाएगा, उतना ही अधिक वह अपनी कलाकृति को प्रभावी बना पाएगा। उदाहरणतया जब हम अजंता के भित्ति चित्रों को देखते हैं तो कलाकार रूप भेद के ज्ञान से ही कलाकृतियों में जीवंत चित्रण करता है। साथ ही जो भीड़ भाड़ वाले दृश्य हैं उनमें कलाकार एक आकृति को दूसरी आकृति से किस तरह से भिन्न दिखाता है, यह एक लाजवाब है। इस तरह के चित्रों से देखने से ज्ञात होता है कि अजंता के चित्रकारों को भी रूप भेद का ज्ञान अति महत्वपूर्ण रूप से रहा। उनकी साधना रूप भेद के प्रति बहुत अधिक रही, तभी वो आज भी कालजयी रचनाएँ हैं। उदाहरणतया गुफा नंबर सत्रह का राहुल समर्पण चित्र आप देख सकते हैं। ठीक उसी तरह अन्य चित्रों में भी आपको मार विजय है, सर्वनाश है, या हस्ती जातक, महाकपि जातक, वेशांतर जातक इत्यादि चित्रों में भी आपको रूप भेद का स्पष्ट ज्ञान अजंता के चित्रों में प्राप्त होता है। और इन चित्रों को देखने से आपको पता लगता है कि किस तरह से कला में, चित्रकला में रूप भेद का ज्ञान अति आवश्यक है और उस ज्ञान के बगैर कलाकार की कृति अधूरी है।
इस तरह से हम आज के जो हमारा अध्ययन विषय रहा उसके अंतर्गत हमने भारतीय चित्रकला के षडंगों की कड़ी में प्रथम जो सोपान है, प्रथम जो अंग है रूपभेद, उसका अध्ययन और अनुशीलन किया और हमने जाना कि किस तरह से रूपभेद भारतीय चित्रकला या चित्रकला में महत्वपूर्ण स्थान रखता है और किस तरह से रूपभेद की क्या परिभाषा है, क्या अर्थ है और उसका क्या महत्व है। आशा है कि आप सभी को आज का जो हमारा अध्ययन विषय है उसको विस्तृत चर्चा करने में सकारात्मक रूप से सहयोग प्राप्त हुआ है। और अगली कड़ी के रूप में हम भारतीय चित्रकला के षडंग के प्रमाण अंग का अध्ययन करेंगे। तब तक आप आज के इस अध्ययन विषय को महत्वपूर्ण रूप से अध्ययन और अनुशीलन की ओर अग्रसर रहें और अपना समय अध्ययन में दें। धन्यवाद।